Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज मैं BalloonDecoration कर रही हूँ विद Hula Hoop. इसके लिए हमें चाहिए एक Hula Hoop. मैंने स्मॉल साइज़ का ही यूज़ कर रही हूँ और आज मैं मैक्रॉन्स बलून्स यूज़ कर रही हूँ, जिन्हें पिस्टल बलून भी कहा जाता है। और इन्फ्लेट करने के लिए मैं हैंड पंप यूज़ करूँगी। मैं यहाँ रैंडम साइज़ यूज़ कर रही हूँ। बिल्कुल आपको इसमें साइज़ का ख़याल नहीं रखना, क्योंकि मेरा Hula Hoop स्मॉल साइज़ का है तो मैं नहीं चाह रही कि मैं ज़्यादा ब्लो करूँ बलून्स और उसमें स्पेस ना रहे, इसलिए मैं बलून्स को ज़्यादा ब्लो नहीं कर रही हूँ। आप फाइव इंच के बलून भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें आपको कोई फ़िक्स साइज़ नहीं होता, आप दोनों पेयर्स बनाते हुए डिफरेंट साइज़ के बलून को आपस में टाई कर सकते हैं। मैं यहाँ क्योंकि मैक्रॉन बलून यूज़ कर रही हूँ और डिफरेंट कलर्स में यूज़ कर रही हूँ, तो मैं कलर्स भी रैंडम चूज़ कर रही हूँ। किसी के साथ भी आप किसी का पेयर बना लें और इसमें साइज़ का भी कोई इशू नहीं होता। बस ये आपको ख़याल रखना है कि बलून राउंड शेप में हो। पेयर शेप में बलून अगर होते हैं तो उसका फिर लुक इतना अच्छा नहीं आता। थोड़ा सा इसलिए मैं प्रेस कर रही हूँ बलून को और आपस में टाई कर रही हूँ। इसी तरह मैं बाकी बलून्स भी रेडी कर लूँगी और सबके पेयर्स बना लूँगी। यहाँ मैंने सारे पेयर्स रेडी कर लिए हैं। नेक्स्ट स्टेप में हम अब इसको Hula Hoop में अरेंज करेंगे। इसी तरह मैं पहले दो पेयर्स का एक क्लस्टर बना लूँगी और इसको Hula Hoop में आपको टाई करना है और एक दफ़ा ट्विस्ट नहीं करना, उसे आप दो तीन दफ़ा ट्विस्ट करेंगे वरना Hula Hoop से वो निकल जाएंगे। बलून डायरेक्शन कोई फ़िक्स नहीं है, बस आपको टू पेयर्स का एक क्लस्टर बनाना है और उसमें ट्विस्ट करते जाना है।
बस मैं थोड़ा सा इस चीज़ का ख्याल रख रही हूँ कि बलून जो मेरे बिगर बलून है वो आउटर साइड पर रहें ताकि मुझे अंदर की साइड में Hula Hoop में मैसेज लिखने के लिए स्पेस मिल जाए। Hula Hoop के ग्रुप को ट्विस्ट करने के बाद आप उसे थोड़ा सा प्रेस कर लें ताकि एक दूसरे में बलून अच्छी तरह पैक हो जाएं। अब मैं थर्ड क्लस्टर यूज़ करूँगी। किसी भी आप साइड से उसको Hula Hoop के अंदर फिक्स कर सकते हैं। उसके बाद आप ट्विस्ट करें और थोड़ा सा उसे प्रेस कर दें ताकि वो एक दूसरे में अच्छी तरीके से सेट हो जाएं। इसी तरह मैं फोर्थ क्लस्टर यूज़ करूँगी। टू टाइम मैंने इसे ट्विस्ट किया और उसको थोड़ा सा प्रेस कर दिया। अगर आप प्रेस अच्छी तरह करेंगे तो इनके बीच का जो स्पेस है ना वो बहुत अच्छी तरीके से फिल होता जाएगा, जिसकी वजह से बहुत ही नीट लुक आएगा। मैक्रॉन बलून्स वैसे भी बहुत हसीन लगते हैं, इनका कॉम्बिनेशन बहुत प्यारा लगता है। इनको पिस्टल्स बलून भी कहा जाता है और ये सब लाइट लाइट कलर्स में ही होते हैं। इसी सेम प्रोसेस से मैं नेक्स्ट क्लस्टर लूँगी। साइज़ और कलर मैं बिल्कुल रैंडम यूज़ कर रही हूँ। बस इसकी इम्पोर्टेंट टिप यही है कि आपको इसको ट्विस्ट अच्छी तरह करना है ताकि वो बाद में निकले ना, हाँ, और इसको प्रेस करना है ताकि वो अच्छी तरह से पैक्ड हो जाएं। Hula Hoop में भी आप काफ़ी डिफरेंट तरीके से डेकोरेशन कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा इसमें वैरायटी हो सकती है। यहाँ मैंने तकरीबन हाफ से थोड़ा सा कम Hula Hoop फिल कर लिया है। इसके बाद थोड़ा सा मैं गैप दूंगी। अगर आपका Hula Hoop किसी और कलर में है तो आप उसको स्प्रे पेंट से भी कलर कर सकते हैं, क्योंकि मैंने अपना hula hoop as it is लिया था गोल्ड कलर में, इसलिए मैंने कलर चेंज नहीं किया। अब मैं सेकंड क्लस्टर ज्वाइन कर रही हूँ। यहाँ मुझे लग रहा है कि दोनों ब्लू बलून्स एक साथ आ गए हैं, इसलिए मैं इनको ट्विस्ट करके येलो को मिड में ले आऊँगी। अब मैं थर्ड क्लस्टर ज्वाइन करूँगी।
Twist करने के बाद मैं इसको भी प्रेस करती रहूँगी। जिस तरह मैंने hula hoop की ऊपर की अरेंजमेंट की थी उसी तरीके से मैं नीचे की अरेंजमेंट कर रही हूँ। अब मैं लास्ट क्लस्टर अटैच कर रही हूँ। इसके बाद मुझे यही बेहतर लग रहा है कि मैं यहाँ पे स्टॉप कर दूँ, क्योंकि मेरा hula hoop का साइज़ छोटा है। अगर मैं पूरा फिल कर दूँगी तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। यहाँ हमारे बलून की अरेंजमेंट कंप्लीट हो चुकी है। इसके बाद मैं थोड़े से फ्लावर्स ऐड करूँगी।
फ्लावर्स ऐड करने से बहुत ही प्यारा लुक आ जाता है। मैं बहुत बड़े फ्लावर्स यूज़ नहीं कर रही, बहुत छोटे छोटे फ्लावर्स मैं बीच बीच में फिल कर रही हूँ। आप लोग चाहें तो इसमें आप ग्लू गन का इस्तेमाल कर सकते हैं, लो टेम्परेचर ग्लू गन या फिर ग्लू डॉट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं इनको अभी यूं ही अटैच कर रही हूँ। दोनों कॉर्नर्स पे भी मैं फ्लावर्स अटैच कर लूँगी ताकि एक एंड बन जाए। सेम इसी तरह फिर मैं दूसरी साइड पे भी hula hoop के अरेंजमेंट कर लूँगी। और हमारे hula hoop की डेकोरेशन का फाइनल लुक कुछ इस तरह है। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने मुझे सब्सक्राइब किया और मेरे चैनल को पसंद किया। Thanks for watching the video. Please subscribe to my channel and hit the bell icon.